इंतज़ार कर उस राह का जिस पर तेरी उम्मीद तेरे साथ खड़ी होगी। इंतज़ार कर उस राह का जिस पर तेरी उम्मीद तेरे साथ खड़ी होगी। उस राह के अंतिम छोर पर तेरी मंजिल भी तेरा बेसब्री से इंतज़ार कर रही होगी। नमस्कार साथियों, मैं राजकुमार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने परिवार PVR study में। तो आप भी कुछ इसी तरह से इंतज़ार करिए। वैसे तो जो समझदार है वो समझ गया आजकल आप किसका इंतज़ार करते हो और कहाँ करते हो, लेकिन चलिए वो सब बात किनारे करिए। अगर आपको मैथ नहीं आती, यानी कि गणित नहीं आती, तो बिल्कुल आज से आपको टेंशन नहीं लेना है। आज से आपको हमारा इंतज़ार करना है, मतलब हमारी क्लास का इंतज़ार करना है। आज आपका सातवां दिन है जो आपका ये सीरीज चल रही थी BASIC_MATH की। आप डिस्क्रिप्शन में देखिए, इसके पिछले सारे पार्ट के लिंक आपको दिए गए होंगे। अगर आपने नहीं देखा पीछे की छः क्लास तो उसको ज़रूर देख लेना। अगर गणित सीखना है तो वो भी फ्री में सीखना है, ठीक है। हमारी कोशिश होगी कि सप्ताह में कम से कम दो वीडियो ये मिलेगा, रात के नौ बजे से ज़रूर मिलेगा, समझ रहे हो ना। ज़्यादा जानकारी के लिए नंबर पीछे उस पर संपर्क करना, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, जिससे कि फ्री पढ़ सको घर बैठे। चलिए देखते हैं आज का टॉपिक क्या है। इंग्लिश में लिखा है, घबराना नहीं, मैं हिंदी में बताऊंगा। ये इंटरनेशनल लैंग्वेज है इसलिए लिखा हूँ कि कोई भी पढ़ सके, कोई भी समझ सके। टुडेज टॉपिक मतलब आज का जो टॉपिक है, आज जो पढ़ेंगे हम वो क्या क्या पढ़ेंगे। एडिशन ऑफ फ्रैक्शन, भिन्नों का जोड़ना, इसका मतलब होता है भिन्न का जोड़ना। ये इधर देखो कुछ नमूना दिया गया है। सब्सट्रैक्शन ऑफ फ्रैक्शन मतलब कि भिन्नों का घटाना, यही प्लस की जगह माइनस हो जाएगा बस। Multiple of fraction and division of fraction, ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ने वाले हैं, इसलिए पूरा क्लास को एंड तक देखना, बड़े ही प्यार से देखना, वैसे देखना जैसे देखते हो। देखो इसमें दो तरह के फ्रैक्शन होते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप पिछला क्लास जरूर देखिए, उसमें मैंने बहुत अच्छे से बताया है। भिन्न किसे कहते हैं ये सब भी मैंने बताया है। इसमें बच्चा जब हर एक समान हो, हर क्या होता है जरा एक बार फिर से बता देता हूँ जो नए नए मेहमान हैं। जैसे ये लिखा है ना, बीच में एक लाइन होती, नीचे एक गिनती होती, ऊपर एक गिनती होती है। तो नीचे जो गिनती होती है इसको हिंदी में हर बोलते हैं, इंग्लिश में डेनोमिनेटर बोलते हैं। ऊपर वाली गिनती को अंश बोलते हैं, हिंदी में इसको न्यूमरेटर बोलते हैं। अगर डेनोमिनेटर इक्वल है तब क्या होता है पता है आपको? ऐसे एरो लगाएंगे, एक बड़ी सी लाइन खींचते हैं जिसमें दोनों समा जाए, हाँ, नीचे इनको एक बार लिख देते हैं, ऊपर वन और वन जो भी गिनती रहेगी, जरूरी नहीं कि वन वन है, यहाँ पे वन था तो मैंने वन ही लिखा, हमारी किस्मत में ही था तो ऐसे, ठीक। इसको लिख दिया, इसको लिख दिया, बीच में जो चिन्ह था उसको लगा दिया, इन दोनों को जोड़ देंगे तो वन वन कितना होता है, टू अपान थ्री। हमें उम्मीद है कि इसको हर कोई समझ गया होगा, छोटा सा बच्चा भी समझ गया होगा, बच्चों के मम्मी पापा भी समझ गए होंगे, है ना। कमेंट करके बताना आप बच्चे हैं कि बच्चे के मम्मी पापा हैं, कमेंट जरूर करना, ईमानदारी से, झूठ मत बोलना। चलो ये हो गया। अब देखिए इस तरह का एक तो मैंने बता दिया। अब अगर हम थोड़ा सा चेंजिंग कर दें तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए हम कोशिश ये करते हैं कि आपको पूरा आ जाए समझ में अच्छे से। जैसे अब इसका एक दूसरा एग्जाम्पल इधर साइड में देख लो, छोटा सा, एकदम सेम टू सेम ऐसे ही ऐसे ही एकदम सुंदर सा देखो। इसमें भी क्या है, डिनोमिनेटर इक्वल है, नीचे का दोनों गिनती दोनों में बराबर है, है ना बराबर। अब ध्यान से देखो भाई, अच्छे से देखो, प्यार से देखो, मगर प्यार से, अब इतना भी प्यार से नहीं कि पढ़ाई में मन ना लगे। देखो लेकिन नीचे सेवन है ना, तो सेवन लिख दो। ये फोर और थ्री क्या करना है, ऐड कर देना है, ऐसे ही बिना कुछ किए मैंने लिख दिया। नीचे उम्मीद है कि आपको दिख रहा होगा, अगर नहीं दिख रहा तो मैं एक बार झांक लेता हूँ कहाँ तक दिख रहा है। अच्छा है वैसे दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये दोनों जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा सेवन और ये सेवन। अब हम इसका अगला स्टेप आपको नहीं बता रहे, नहीं तो ये सिंप्लीफाई होगा। और सिंप्लीफाई कैसे होता मैं छठवीं क्लास में पढ़ा चुका हूँ, पीछे की जो क्लास है इसकी जस्ट पीछे वाली देखो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पिछली देख लेना, ठीक है। चलो तो ये आप समझ गए, लिख लीजिए, इसको मैं मिटाऊंगा। आज वीडियो थोड़ा बड़ा भले हो जाए लेकिन मैं सामने ही सब कुछ करूंगा, वीडियो रोकाऊंगा नहीं कुछ भी, क्योंकि मैं तो डेढ़ घंटा वीडियो बनाता हूँ, आधा घंटा का बनता है, तुम कहते हो आधा घंटा में ख़त्म हो गई। तो मैं मिटाऊंगा, पोंछूंगा, लीपू पोत दूंगा सब तुम्हारे सामने। देखो हो गया, लिख लिए, स्क्रीनशॉट ले लिया। तो ये हो गया दो जब हर समान हो। अब इसमें हम चलेंगे नेक्स्ट स्टेप, जब हर असमान हो, मतलब हर समान ना हो। इसका मतलब क्या है भैया, समान नहीं होगा तो क्या होगा आखिर, उसमें अंतर होगा। वो क्या होगा, देखो बच्चा इसमें हर अलग अलग होंगे। यहाँ पे समझो, जैसे अब मैंने लिखा फोर अपान थ्री और प्लस वन अपान टू, यहाँ पे थ्री यहाँ पे टू, ये दोनों अलग अलग हैं। इन्हें आप बोल सकते हो जब हर असमान हो, ये दूसरी कंडीशन है। हमारी क्लास उनके लिए होती विशेष रूप से जिनको मैथ नहीं आती, जो मैथ से सारी उम्मीदें छोड़ चुके हैं उनके लिए कि वो भी मैथ सीख सकें। इसमें करने का दो तरीका मैं दोनों बताऊंगा, एक इधर बताऊंगा एक इधर बताऊंगा। हाँ, एक पूरब एक पश्चिम। देखो पहला तरीका ये है बच्चा, जो हम लोग प्रायः करते हैं जब छोटे भिन्न हो तब ये तरीका अपनाना चाहिए, तिरछा गुणा वाला। पहले इनको पकड़ के इसमें गुणा कर दो तो दो चौका आठ, इनको ऐसे लिख दो उसी जगह पे, बीच में प्लस था तो प्लस लगा दो, तीन का गुणा इसमें कर दो। कुछ समझ में आया? नहीं आया? बिल्कुल टेंशन मत लो, अभी जाना मत क्लास से, पूरा देखना। इनका गुणा इसमें किया, भाई सबको इतना आता है, दो का चार में करोगे कितना होगा, चार का दो में करोगे आठ होगा, मतलब वही होगा ना, चाहे दो का चार में करो चार का दो में करो, समझ रहे हो ना। उसी तरह से फिर बीच में जो चिन्ह होता है उसको लगा देते हैं।
अब इधर से फिर यही प्रक्रिया इधर भी होगी, तो तीन का एक में तीन, नीचे लाइन खींच देंगे जो भी लाइन है। अरे भाई ये लाइन थोड़ी बड़ी बना देते हैं बस। अब इनका आपस में कर लेते हैं, ये इस तरह से आपका एट में थ्री एड करोगे, एट थ्री इलेवन, नीचे सिक्स, यानी इलेवन अपान सिक्स। ये था फर्स्ट मेथड जिसका मैंने नाम दे दिया क्या भैया, ये फर्स्ट मेथड को मान लो, चलो ये चिंटू इनका नाम मैंने दे दिया। ये किसका नाम है? चिंटू, मेथड का नाम है। अब तुम लोग बताना कि चिंटू अच्छे लगे कि पिंटू। देखो इधर साइड में अगला, मज़ा आ रही कि नहीं? आएगी, धीरे धीरे आएगी, बहुत तेज आएगी तो मज़ा भी नहीं आएगी फिर ना। देखो अब अगला, अभी मैं इसको लगाने के बाद सामने से हटूंगा, आप लिख लेना, छाप लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना। इसी क्वेश्चन को करने का सेकंड तरीका जो मैंने सोचा है वो क्या है, ये देखो इधर साइड में। सेकंड तरीका ये है भैया एलसीएम लेना, नीचे नीचे गिनती का एलसीएम लेते हैं। एलसीएम क्या होता है, कैसे करते हैं, ज़्यादा जानकारी के लिए कमेंट करना, क्लास खत्म होने के बाद मैं बता दूंगा। एलसीएम का अलग से वीडियो है, देखो हो सकता है डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाए, डिस्क्रिप्शन जरूर देखना। अगर तुमको ये भी नहीं पता डिस्क्रिप्शन क्या होता है, ऊपर नंबर दिया गया, इस पर फ़ोन कर लेना, बताया जाएगा, वो भी सिखाएंगे, हम सब सिखाएंगे। चलो तीन और दो का एलसीएम छः होगा, मतलब लासा जिसे बोलते हैं, इसका पूरा नाम होता है लघुत्तम समापवर्त, हाँ लघुत्तम समापवर्त, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। तो थ्री और टू का एलसीएम सिक्स हो गया, इसका मतलब ये नहीं कि तीन दूना छः हो गया, हाँ ये कहीं कहीं हो जाता है। कब होता है ये कंडीशन भी मैंने बताया है, लेकिन हर जगह ऐसा लागू नहीं होता है। अगर चार और दो है तो इसका मतलब इसका एलसीएम चार दूना आठ नहीं कर लोगे, गलत हो जाएगा, तो गुणा नहीं होता, हर जगह नहीं होता, कहीं कहीं होता है। तो ये क्या हो गया, एलसीएम हो गया। एलसीएम में पहली भिन्न के हर से भाग करते हैं, इसमें कुछ ज़्यादा पिचाल करना है। तो तीन से जब छः में भाग करोगे बच्चा दो आएगा, दो का इसमें गुणा करोगे आठ हो जाएगा, हाँ प्लस अब दो से गुणा करोगे एलसीएम में, एलसीएम छः था, तीन आएगा, तीन का एक में गुणा करोगे तीन हो जाएगा। फाइनल में उसी ढर्रा पे ये भी जाएगा, कहीं और नहीं जाएगा, आएगा उतना ही, लेकिन थोड़ा थोड़ा तरीका अलग है, बस इतना समझ गए आप। चलें फिर आगे बढ़ते रहें। देखो इधर साइड में थोड़ा छुप जा रहा था, कुछ लोग परेशान हो रहे होंगे, कह रहे होंगे ये फालतू चिल्लाया जा रहा है। देखो यार मैं देख नहीं रहा था ना, इस वजह से। कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप पूरा टाइम देखोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ा सा बीच में मिस्टेक हुआ उसके लिए सॉरी, क्योंकि छुप गया था उधर साइड, लेकिन धैर्य बना के रखोगे सब अच्छा होगा। देखो भैया ये पिंटू थे, अब बताना चिंटू पिंटू में से कौन सा अच्छा लगा तुमको। चलो इतना कर लिए, बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं करवाएंगे, एक्सरसाइज के लिए अलग से देंगे, चूँकि ज़्यादा बड़ा वीडियो ना हो इसलिए थोड़ा धीरे धीरे हम लोग ज़रूरत के हिसाब से चलेंगे। ये हो गई भिन्ने जब उनके हर समान हो या असमान हो, ये हो गया जोड़ना। इसी तरह से घटाने वाले में भी होता है, तो चलो घटाने वाले में भी कर देते हैं। देख लो एकदम सिस्टम से ही बताएंगे, इसमें भी कोई दिक्कत की बात नहीं है।
देखो अगर कोई समस्या होती तो आप थोड़ा देर रुक जाना, वीडियो में छोड़ के मत जाना भाग के कि तुरंत भाग लो, निकल लो, हटाओ चलो। ऑनलाइन में तो यही मुसीबत है। हाँ, ऑफलाइन में क्या होता है, टीचर चाहे अच्छा पढ़ाए या ना पढ़ाए, बच्चों को मजबूरी में बैठा रहना पड़ेगा। ऑनलाइन में है, मोबाइल मेरी है, इंटरनेट मेरा है, मैं देखूँ या ना देखूँ, लेकिन देखोगे तभी पढ़ोगे, तभी आगे बढ़ोगे। ये हो गया। अब घटाने में आ जाओ, ये फर्स्ट वाला फाइनल हो गया, सेकंड में आ जाते हैं सब्सट्रैक्शन ऑफ फ्रैक्शन। एग्जाम्पल हम बहुत ही छोटे छोटे लेंगे, क्योंकि हमारी जो कोशिश है वो सबको मैथ सिखाने की है, चाहे आप कितने भी बड़े हैं या छोटे हैं, आपको मैथमेटिक्स आने चाहिए, हमारी यही कोशिश है। देखो इनको सब्ट्रैक्ट करोगे कैसे होगा, थोड़ा सा उल्टा हो जा रहा ना, कोई दिक्कत नहीं है। ये लो, इसमें हर बराबर है तो नीचे को हर लिख देते हैं सबसे पहले, ऊपर की जो भी गिनती है उनको ऐसे का वैसे लिख देंगे। ये सेवनटीन था, माइनस था और एट था, मैंने वैसे लिख दिया। इसमें से सब्ट्रैक्ट कर लो, सत्रह में से आठ जाएगा कितना होगा, नौ आठ सत्रह होता है ना, तो नाइन आएगा ना बच्चा, कितना आएगा नाइन अपान थ्री। अब इनको सिंप्लीफिकेशन में मैंने बताया कैसे सिंप्लीफाई होगा, कटेगा, फाइनल में तीन आएगा, लेकिन मैं अभी इसको नहीं बताने वाला हूँ, आप लोग इसको लिख लीजिए, ये आपका हो गया इतना, क्योंकि इसको भी बता दूंगा तो फिर थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, सीखने वालों के लिए वो कंफ्यूज हो जाएंगे, पूरा सीख जाएंगे लास्ट में गड़बड़ा जाएंगे, इसलिए इतना ही लिख लो, ठीक है। तो घटाने में ये पहला हो गया आपका, जब इनके हर बराबर हों। बाकी ज़्यादा सवाल तो मैंने जोड़ने में करवा दिए थे। अब देखो इसी तरह से इसमें भी हम आगे थोड़ा सा और कर लेते हैं। ये तो आपका हो गया घटाने में जब हर बराबर हो। जब हर बराबर ना हो तब क्या होगा, देखो यहाँ पे समझो, जैसे मान लो कि मैंने लिख दिया सत्रह बटा पाँच और माइनस हर बराबर ना हो मतलब अलग अलग हो। देखो सत्रह में पाँच हो गया बच्चा, आ, जैसे मान लो दो में तीन। अब चलो इनको कैसे करेंगे, इनके तो हर बराबर है ही नहीं। इनमें भी वही दो तरीका है, पहला कि आप तिरछा गुणा कर लो, दूसरा तरीका ये है कि आप एलसीएम ले लो। तो हम तिरछा गुणा वाला पहले बता देते हैं। तो तेरह ओ सॉरी सत्रह का तीन में गुणा करोगे, सत्रह तीन इक्यावन, मल्टीपल करना सबको आता है, कोई दिक्कत नहीं। हाँ सत्रह तीन इक्यावन, माइनस का चिन्ह लगाओ, पाँच का दो में कर दो दस, बच्चा पाँच का तीन में कर दो पंद्रह। इस तरह से आपका आ जाएगा फोर्टी वन अपान फिफ्टीन। बात समझ में आई? कहीं कोई दिक्कत है तो बता देना, बिल्कुल भी टेंशन मत लेना। ओके, हमारी कोशिश होती है कि हर किसी को मैथ आए। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि ये क्लास मैं बच्चों के लिए नहीं पढ़ाता हूँ, बच्चों के मम्मी पापा के लिए पढ़ाता हूँ। कई बार बता चुका हूँ। ऐसा क्यों? क्योंकि आ, ये क्लास उनको कहीं मिलती नहीं, उनको बड़ी शर्म आती कहीं जा कर के बाहर पढ़ने में, क्योंकि ये छोटी छोटी चीज़ें कौन पढ़ाएगा आखिर, है ना। लेकिन हम पढ़ाते हैं C TET, super TET, TET, D El Ed, B Ed, ये सब स्टूडेंट्स इसको पढ़ते हैं। कुछ लोग हमसे प्रश्न पूछते हैं हमारे रिश्तेदार में, रिलेटिव फ्रेंड में, अरे भाई इतना छोटा छोटा पढ़ाते हो, कौन पढ़ता है, आखिर तुमको क्या मिलता है इससे, इतने छोटे बच्चों के पास मोबाइल कहाँ होता है। एक दिन हमारे भैया पूछ रहे थे, मैंने कहा अरे भैया जी इसको तो भाभी लोग पढ़ती हैं, भैया लोग पढ़ते हैं, बच्चे कहाँ पढ़ते हैं, बच्चे कहाँ मोबाइल में इतना पढ़ते हैं, है ना। तो उनको भी थोड़ा समझ में आई बात ही हमारी। चलो ये हो गया, क्योंकि ये जो दर्द है ना, ये बीमारी जो है ना एक प्रकार से गुप्त रोग जैसी है कि भैया इतने बड़े हो गए, अब उम्र हो गई अठारह से लेके अट्ठाईस साल, अब इतनी छोटी छोटी भिन्न सवाल किससे पूछें, कहीं अपने बच्चे से ही पूछ लें, वो भी मज़ा लेगा, मम्मी पापा चाचा चाची कोई यही नहीं आता है। हाँ, तो बस उन्हीं का समाधान हम करते हैं गुप्त तरीके से कि कोई जान भी ना पाए और वो ऑनलाइन पढ़ भी ले मोबाइल में, कोई ये भी ना जाने क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं कि कॉमेडी देख रहे हैं। हो गया ये आपका, हो गया दोनों, मतलब एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन। अब अगला हम देखेंगे मल्टीपल, मतलब गुणा वाला देखेंगे। थर्ड टॉपिक देख लीजिए। अब मल्टीपल ऑफ फ्रैक्शन, थोड़ा वीडियो हो सकता बड़ा हो जाए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन क्लास को पूरा देखना अगर मैथ सीखना है तो। देखो यहाँ पे समझो, थोड़ा सा फंडा समझो, ये बिल्कुल आसान है, इसमें कोई कंडीशन नहीं, नो टर्म एंड कंडीशन, जैसे मिले वैसे। देखो जैसे एक बटा तीन और ये दो बटा तीन। अब कहोगे इसमें हर बराबर है तो क्या होगा, हर नहीं बराबर है तो क्या होगा, बच्चा इसमें कुछ भी हो सब चलता है, ठीक है, हर बराबर हो या ना बराबर हो सब रूल एक ही होता दोनों में, दोनों में एक ही रूल होता है, बफर सिस्टम होता है यहाँ पर, समझ रहे हो ना, बफर सिस्टम का मतलब समझ रहे हो। पहले होता था ना, जो भक्त लोग होते थे, पुजारी लोग, जब हम लोग कहीं निमंत्रण जाते थे, कहीं कोई प्रोग्राम होता था, तो वो लोग अलग खाना खाते थे, मतलब कपड़ा उपड़ा निकाल के, जूता चप्पल निकाल के अच्छे से, और नॉर्मल लोग अलग खाते थे। अब क्या होता है पता है आपको, भक्त लोग तो वैसे बहुत कम ही मिलते हैं उस तरह से, बाकी सब लोग बफर सिस्टम में अपने लेते हैं अपने खाते हैं। तो बस वही हाल इसमें भी होती है। कुछ ऐसे देखो, समझने की कोशिश करो कैसे। देखो इनमें हर बराबर है, इनमें देखो, इनमें क्या है, इनमें हर बराबर नहीं है। तरीका दोनों में एक ही होगा, जबकि जोड़ने घटाने में थोड़ा अलग अलग होता है। ऊपर ऊपर का मल्टीपल, नीचे नीचे का, दो का एक में दो और तीन का तीन में नौ, ठीक। इसी तरीके से अगर हम इसमें देखें, इसमें हर बराबर नहीं है, इसमें सात है, इसमें आठ है, इसमें तीन था, तीन था, बराबर था। इसमें भी वही फंडा होगा, तीन पच्चीस पंद्रह और ये सात अठे छप्पन या आठ सते छप्पन। लेकिन यहाँ पर आपको कुछ समझने वाली और भी चीज़ें हैं, कभी-कभी ये थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाते हैं अगर थोड़ा सा चूक गए तो। वो क्या है वो भी मैं बता रहा हूँ, ध्यान से देख लो, वो भी समझ लो। मैं बार बार बोल रहा हूँ, फिर से बोल रहा हूँ, क्लास को पूरा देखना अगर गणित सीखना है। अगर आज तुम ये क्लास छोड़ के चले गए तो तुमको दुनिया का कोई मैथ सिखा ही नहीं सकता है, क्योंकि हमारी भरपूर इतनी कोशिश है ना, दिल जान से सिखा रहा हूँ कि तुमको आने लगे। देखो मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ कि जाओ नहीं, जाओगे तो कुछ पाओगे नहीं, समझ रहे हो ना। अब इसमें मैं क्या बताने वाला था अगला, जो वो चीज़ समझो, दोनों तरफ बताऊंगा। जैसे अगर ऐसे है, ये ट्वेल्व है मतलब फोर्टीन है, और यहाँ पर क्या है बच्चा टेन है, और यहाँ पर एक है मान लो फिफ्टीन है, और यहाँ पर फाइव है। अगर इनको तुमको गुणा करने कहेंगे तो कहोगे हमें तो चौदह पंद्रह पहाड़ नहीं आता है, अब तो बड़ी मुसीबत खड़ा कर दी है। कोई दिक्कत नहीं, बहुत आसान है, इसमें हमें चौदह पंद्रह पहाड़ा पढ़ना ही नहीं है, लेकिन जब नहीं पढ़ोगे, जब तुमको पता रहेगा तब ना। देखो यहाँ पे समझो कैसे, इनको आपको दो से सिंप्लीफाई कर देना, नीचे ऊपर की गिनती आपस में कट रही है, किससे कटेंगी इसके लिए मैंने सिंप्लीफिकेशन आप फ्रैक्शन पढ़ाया है, डिस्क्रिप्शन में हो सकता लिंक दी गई हो, पांचवा या छठवां पार्ट में पढ़ाया हूँ, देख लेना। तो ये दो से कटेंगे बच्चा, तो दो सते चौदह और ये दो पंचे दस, यानी फाइनल में एक भिन्न बन जाएगी सात बटा पाँच। ये भी कटेगा पाँच तीन पंद्रह, यानी तीन बटा एक आएगा। अब बात समझ में आई, हमें तो चौदह पंद्रह का पहाड़ा नहीं पढ़ना बच्चा, हमें तो सात का पहाड़ा और तीन का पहाड़ा पढ़ना है। अब तीन का तो हमको आता ही है, है ना। ये देखो तीन सते इक्कीस और ये पाँच एकम पाँच हो गया ना। ये किस प्रकार की भिन्न है कमेंट करके जरूर बताना। मैंने पांचवी क्लास में पढ़ाया, मतलब पांचवें पार्ट में जो सीरीज चल रही है, मैथ आएगी नहीं बल्कि दौड़ेगी, इसका नाम है मैथ आएगी नहीं बल्कि दौड़ेगी अस्सी की स्पीड में बिना पेट्रोल डीजल के, क्योंकि पेट्रोल डीजल आजकल बहुत महंगा हो रहा है, इसलिए वो ऐसे दौड़ेगी। देखो कैसे, ये मैंने पढ़ाया था, ये बताना कौन सी भिन्न है, ये अनुचित भिन्न है, उचित भिन्न है, सम भिन्न है, विषम भिन्न है, मिश्र भिन्न है, कौन सी भिन्न है, कमेंट करके जरूर बताना। चलो ये हो गया, ये तो एक तरीका हो गया। एक और देख लो भैया, यहाँ पे समझो, यहाँ पे और समझो कहानी क्या क्या हो रही, कहाँ कहाँ जा रहे हैं। देखो ये ऐसे है, हाँ, और ये ऐसे है। अब इसमें तुम कहोगे गुरुजी ये तो कटे नहीं रहा नीचे ऊपर, कटनो कोशिश कर ले रात दिन खोपड़ी पटक डालो, नहीं कटेगा, ये नहीं कटेगा। तो इसमें क्या होगा, ये आपस में नहीं कटेगा, लेकिन ये पड़ोसी से इसकी बन रही सेटिंग, तो क्या होगा, पड़ोसी से भी बन जाएगा। आजकल तो हाई कोर्ट ने भी मान्यता दे दिया, सुप्रीम कोर्ट में आपने सुना होगा, है ना, जो समझदार हैं वो लोग जानते हैं कि अगर अपने घर में नहीं बन रही तो पड़ोसी वाले से भी बन सकती है। कैसे देखो, ये कट सकता है सात चौक अट्ठाईस, सात एकम सात, कट रहा है ना। ये मल्टीपल में होता है, सिर्फ और सिर्फ मल्टीपल में होता है, मतलब गुणा में होता है। नीचे ऊपर से नहीं कट रहा तो ये बगल बगल से कट सकता है, मतलब, लेकिन एक नीचे से एक ऊपर से होना चाहिए, समझ रहे हो ना, क्योंकि ये क्लास कुछ बच्चे भी देखते हैं इसलिए थोड़ा और ज़्यादा नहीं बोलते हैं, आप लोग समझ गए। अब देखो पंद्रह कम पंद्रह और पंद्रह तीन पैंतालीस, कितना हुआ, छोटा हो गया ना अब ये कितना आ गया, फोर अपान वन और ये थ्री अपान वन। फाइनल में मल्टीपल कर लो, ट्वेल्व आ गया। दोनों में अंतर है कि नहीं बताओ, इसमें और इसमें अंतर है ना। लेकिन अगर उसी रूल पे चलोगे लकीर का फकीर वाले कि भैया हमें गुणा करना है ऊपर का ऊपर नीचे का नीचे, तो नहीं हो पाएगा, क्योंकि बहुत बड़ा बन जाएगा। पैंतालीस का गुणा अट्ठाईस में करोगे तब तक बुढ़ा जाओगे, मतलब टाइम लगेगा ना। तो ये होता है आपका तीनों स्टेप हो गया। अब एक बच रहा है लास्ट, डिवीजन ऑफ फ्रैक्शन। इसको तभी बताऊंगा जब सभी छात्र जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और हाँ इस सेशन को लाइक जरूर करेंगे। जल्दी करिए, बिल्कुल भी देर मत करिए। पूरी भरपूर कोशिश कर रहे हैं आपके लिए कि आपको मैथमेटिक्स अच्छे से आ जाए और आसान भाषा में आप सीख जाओ, ठीक है। इस वीडियो को अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करना होगा, हर एक साथी को शेयर करना होगा और सथनी को भी शेयर कर देना, छोड़ना नहीं। चलो आना चाहिए सबको, पढ़ाई लिखाई आनी चाहिए। चलो अब देखो, डिवीजन मतलब भाग। अब भिन्नों का भाग कैसे करोगे इसको भी समझो, समझने की कोशिश करो पूरा भरपूर। यार देखो लाइव में पढ़ाने में मन नहीं लगता है क्योंकि दिमाग बंटा रहता है। जो लोग डंडा करते हैं लाइव नहीं चल रही, लाइव नहीं चल रही, लाइव में तुम्हारा नुकसान होता है। मेरा क्या, मैं तो बोलता रहता हूँ, इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, मैं तो वहाँ भी बड़बड़ाता रहता हूँ। लाइव में दिमाग दो तरफ रहता है, कमेंट क्या आ रहा है, कितने बच्चे जुड़ रहे हैं, कितने बच्चे कम हो गए। और वीडियो रिकॉर्डिंग में क्या होता है, कोई टेंशन नहीं, मुझे सिर्फ और सिर्फ पढ़ाना है, मैं हूँ और कैमरा है बस। हाँ, तो इसलिए लाइव से बेहतर पढ़ाई वीडियो में होती है। अब डिवीजन ऑफ फ्रैक्शन क्या होता है, देखो इसमें क्या होता भैया, इसमें चाहे हर बराबर हो या ना बराबर हो, इसकी कोई कंडीशन नहीं होती है, बस आपको गुणा आना चाहिए भिन्न का बस, और वो मैंने पहले बता दिया। तो ये हो गया तीन, चौथा पे आओ, तीन बटा सात डिवाइड बाई चार बटा पाँच। इसका सिंपल सा रूल है कि पहली फ्रैक्शन को वैसे लिख लोगे हूबहू जैसे भी है वो, थोड़ी मोटी जरूर हो गई। अब भाग का चिन्ह था, क्या होगा, गुणा लग जाएगा, ये पलट जाता है बस, ये पलटी मार जाता है, बिल्कुल नेता की तरह। जैसे नेता लोग क्या कहते हैं चुनाव के समय में, मैं यहाँ बोलूँगा थोड़ा राजनीति वाली बात कहोगी हो जाएगी, हाँ चुनाव के टाइम पे नौकरी मिलेगी, गांव का विकास होगा, देश का विकास होगा, महंगाई घटेगी, सब कुछ अच्छा हो जाएगा। और चुनाव हो जाने के बाद पंद्रह मिलियन ट्वीट किया था स्टूडेंट ने, अभी आपने देखा होगा पच्चीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को रोजगार के लिए कोई सरकारी बयान नहीं आया, सब सो रहे हैं। अभी तीन साल का टाइम है, दो हज़ार चौबीस में फिर से आ जाएंगे, युवाओं की बात करेंगे, अभी नहीं। देखो ये पाँच बटा चार हो जाएगा, कैसे पलट गया ये भैया। यहाँ पे क्या था, फोर ऊपर था, फाइव नीचे था, अब फाइव ऊपर फोर नीचे, समझ रहे हो ना।
मतलब पहले मुंह आगे करके चलते थे फिर बाद में, समझ रहे हो। चलो अब ये गुणा हो गया, गुणा का नियम आप लोग जानते हो, तीन पचे पंद्रह, सात चौक अट्ठाईस, ये पंद्रह बटा अट्ठाईस। लिख लो जल्दी से, कुछ लोग सोचते हैं बहुत बोलते रहते हैं, बोलते इसलिए रहते हैं कि तुम एक घंटा पढ़ लेते हो, तुमको पता नहीं चला पढ़ रहे हो क्या कर रहे हो। बाकी वैसे लेकर रगड़ते रहेंगे ना तो भाग जाओगे, कहोगे हैं ये पता नहीं क्या हो रहा है, मज़ा नहीं आ रही। मज़ा भी आनी चाहिए और पढ़ाई भी होनी चाहिए। लिख लो इसको, समझ में आ गया ना। ये था भिन्न आपका फ्रैक्शन। वीडियो मुझे लग रहा है काफ़ी लंबा हो जाएगा, लेकिन मुझे बताना तो पूरा है। तो इसमें हर चाहे जैसे भी हो कोई दिक्कत नहीं, ऐसे हो जाता है। इतना हो गया। इसी तरह का एक सवाल और भी इधर साइड में बता देता हूँ, इसको भी देख लो ध्यान से, ईमानदारी से देख लो, प्यार से देख लो। ये कैसे है, देखिए यहाँ पर ये है, जैसे मान लो पंद्रह बटा कितना लिख दें दस, ठीक, और ये डिवाइड बाई यहाँ पे समझो तीस बटा मान लो बीस। इनको हल करना और भी आसान है। इनको पंद्रह बटा दस ऐसे ही लिखेंगे, इनको पहले मत काटो पीटो कुछ मत करो, गुणा लगा दो भाई की जगह, ये पलट गए ना, पलट गए ना, इसमें वही गुणा वाला नियम लगेगा, पड़ोसी से इनकी सेटिंग हो जाएगी, ये कट जाएंगे, पंद्रह दूना तीस, समझ गए ना। ये क्या होगा, दस एक कम दस, दस दूना बीस, क्या बचा यहाँ पे एक बचा, यहाँ पे एक बचा। एक नई भिन्न बनाए तो one upon one into two upon two बनेगी, चूंकि नीचे भी टू ऊपर भी टू, ये फिर आपस में कट मर जाएंगे, फाइनल में एक आएगा, कितना आएगा वन ना। इस तरह से आपने क्या क्या सीखा, भिन्नों का जोड़ घटाना गुणा और भाग पूरी एक क्लास में सीख लिया। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। अभी जाना नहीं, भी कहानी खत्म नहीं हुई। देखो यहाँ पे और आगे समझो। एक बात अपने दिमाग में बसा के रख लीजिए आप सभी कि अगर आपको मैथ नहीं आती तो पहले आपको खुद को यकीन दिलाना होगा कि मुझे मैथ आएगी, मैं मैथ सीख सकता हूँ। हमारे पास ऐसे लाखों हजारों ईमेल आते हैं, मैसेज आते हैं, और ऐसे ऐसे युवाओं और युवतियों के आते हैं कि भैया हो सर जी गुरु जी देखो यार मुझे मैथ तो आती नहीं है और हमारी एज तो ज़्यादा हो चुकी, किसी कोचिंग क्लास में जाके बैठ नहीं सकते, बड़ी बेइज्जती होती है, बताइए मैं क्या करूँ। हमारा सब सब्जेक्ट अच्छा है, C TET super TET TET वगैरह हमारा सब हो जा रहा है, डीएलएड वगैरह सब कुछ हम एकदम छोर पे पहुँच जा रहे हैं, लेकिन मैथ हमें पकड़ के खींच ले रही, फिर से हम निकल नहीं पा रहे इसमें से, सिर्फ मैथ की वजह से। और मैथ से भाग के नहीं जा सकते हो, कोई भी ऐसी परीक्षा नहीं, कोई भी ऐसी नौकरी नहीं जहाँ मैथमेटिक्स ना आए। मैथमेटिक्स नहीं आएगी तो रीजनिंग आएगी, और रीजनिंग आएगी तो मैथमेटिक्स और रीजनिंग दोनों क्या हैं भाई, चोर चोर मौसेरे भाई होते हैं, दोनों एक ही रिलेशन के हैं, तो बिना मैथ की रीजनिंग आएगी नहीं। तो इसलिए अगर नौकरी करना है, कुछ भी करना है, आत्मनिर्भर बनना है, हमारे प्रधानमंत्री जी कहते हैं आत्मनिर्भर बनो। आत्मनिर्भर कैसे बनोगे? कुछ भी करोगे तुम, ठेला लगाओगे, पकौड़ा बेचोगे, रिक्शा चलाओगे, मजदूरी करोगे, कम से कम हिसाब किताब तो करना पड़ेगा वहाँ भी ना, नहीं तो आजकल दुनिया ऐसे ठग रही चारों तरफ से। तो मैथ तो वहाँ भी आनी चाहिए, तो जाओगे कहाँ?
जब हमारा जन्म होता है ना, लोग बर्थडे मनाते हैं, डेट ऑफ बर्थ नोट करते हैं ना, कब पैदा हुआ, कितना बजे गिरा ये, हाँ, तो उसमें भी मैथ लगती है ना। कोई मर जाता है उसका भी मृत्यु प्रमाण पत्र आजकल बनता है, या फिर वैसे भी लोग पूर्वजों को याद करते हैं उनकी डेथ कब हुई थी, कब निपटे थे वो, उसमें भी मैथ लगती है। तो जब से पैदा होते हो जब तक मरते नहीं तब तक मैथ का यूज होता है ना, तो फिर मैथ से भाग के जाओगे कहाँ। देखो इधर साइड में ये नंबर नोट कर लो, ऊपर दिया गया है, और एक नंबर यहाँ पर और लिख दे रहा हूँ। इसको काहे लिए लिख रहा हूँ पता है? इस पर भैया गपशप नहीं करना है, मतलब की बात सुन लो। जिनको मैथमेटिक्स पूरे कंप्लीट कोर्स जल्दी से जल्दी एक महीने में सीखना है, ऊपर वाले नंबर पे संपर्क करेंगे, व्हाट्सएप पर ज्वाइन पेड लिख करके भेजेंगे, उनको थोड़ा सा फीस जमा करके कोर्स लेना पड़ेगा। चौंकिएगा नहीं, भागिएगा नहीं, फ्री वाली क्लास भी है। अगर आप नहीं पेमेंट करना चाहते हो, फ्री में पढ़ना चाहते हो, यूट्यूब पे हमारा जो वीडियो देख रहे हो फ्री में ही तो देख रहे हो ना, ऐसे ही फ्री के वीडियो भी यूट्यूब पे आते हैं हमारे सप्ताह में दो दिन, सप्ताह में दो दिन आते हैं। वो कब मिलेंगे? जब आप चैनल को सब्सक्राइब करके और सब्सक्रिप्शन का स्क्रीनशॉट इस व्हाट्सएप पे भेजोगे इस नंबर पे। दोनों में अंतर है, ध्यान से देखोगे तो पता चलेगा। हाँ, दोनों नंबर अलग अलग है, ठीक है। मिलते हैं फिर अगली क्लास में। वैसे हमारी कोशिश है रात के नौ बजे ये वीडियो आता है, सुबह सात बजे भी आ जाता है, कभी-कभी सुबह पाँच बजे भी आता है। ज़्यादा जानकारी के लिए संपर्क करना बताएंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, इसके अगले पिछले वीडियो को देख लो। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, प्रेमपूर्वक दिल की गहराइयों से शुक्रिया। मिलेंगे अगली क्लास में, चैनल को सब्सक्राइब करके जाना और हाँ, वीडियो को लाइक जरूर करना। जय हिंद।